हाँ तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए आज आप लोग को समक्ष क्लास ट्वेल्थ के एक बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर्स को हम आज स्टार्ट करने वाले हैं और इस चैप्टर्स में हम लोग धमाकेदार एंट्री करने वाले हैं, जो कि है विद्युत धारा। और विद्युत धारा बोर्ड एग्जाम तथा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात की जाए तो इससे लगभग बोर्ड एग्जाम की जहाँ तक बात की जाए तो 10 से 12 के क्वेश्चन, 10 से 12 के आसपास में इससे क्वेश्चन रहते हैं। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात की जाए तो इसमें कुछ भी क्वेश्चंस रहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यानी बोर्ड एग्जाम तथा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात की जाए तो यह चैप्टर्स आप लोगों को काफ़ी इंपॉर्टेंस है। लेकिन आज हम विद्युत धारा पढ़ेंगे और यह एक बहुत इंपॉर्टेंस चैप्टर्स है मेरे प्यारे दोस्तों। लेकिन आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि जितने भी लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर जुड़े हुए हैं और अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब आइए दोस्तों, यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं विद्युत धारा, यानी इलेक्ट्रिक करंट के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे, यानी करंट चैप्टर आज से आप लोग को समक्ष हम स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम स्टार्ट करने वाले हैं विद्युत धारा। तो सबसे पहले यहाँ पर हेडिंग डाल लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर समझेंगे विद्युत धारा। विद्युत धारा और विद्युत धारा को हम इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट। क्या बोलते हैं? Electric current, electric current, electric current. अब जरा यहाँ पर समझेंगे सबसे पहले इलेक्ट्रिक करंट होता क्या है और प्रैक्टिकल्स लाइफ में हम इलेक्ट्रिक करंट का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं और कैसे धारा प्रवाहित होता है, इन सारी बातों पर हम आज के लेक्चर्स में विचार करेंगे। और मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग मेरे वीडियो को लास्ट तक बन रहिए। इलेक्ट्रिक करंट को हम इस तरह सिखा देंगे कि आपको एनी टाइम्स एनीवेयर्स आपको दिलों और दिमाग में बस जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या पढ़ने वाले हैं, विद्युत धारा। और विद्युत धारा को हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट या इलेक्ट्रिक करंट इलेक्ट्रिसिटी के हम नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आज हम सीखने वाले हैं विद्युत धारा के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर विद्युत धारा क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पर समझ लेते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम जानते हैं कि किसी भी कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर जब चार्ज देते हैं तो चार्ज जमा लेते हैं, चार्ज देते हैं तो कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं? बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वह free electrons randomly zig zag motion में घूमते रहते हैं। जैसे ही हम चार्ज फ्लो करते हैं तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स यानी आवेश का प्रवाह हो जाता है। किसका प्रवाह हो जाता है? आवेश का प्रवाह हो जाता है। जब भी आवेश का प्रवाह होता है तो धारा प्रवाहित होने में कुछ समय लगता है और आवेश तथा समय को रेशियो को हम लोग बोलते हैं विद्युत धारा। क्या बोलते हैं? विद्युत धारा। जैसे हम लोग कहते हैं दोस्तों जल धारा, यानी जब जल बहता है किसी भी नदी के अंदर तो हम लोग कहते हैं कि जल धारा, यानी जल का क्या हो रहा है? धारा बह रहा है। और उसी तरह यहाँ पर किसी भी कंडक्टर ऑफ वायर में अगर विद्युत बहे यानी करंट बहे तब उसको हम क्या बोलेंगे? विद्युत धारा। क्या बोलेंगे? विद्युत धारा। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए, क्योंकि यहाँ पर जल जब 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 जल बहता है तब उसको हम बोलते हैं जल धारा। लेकिन किसी भी कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर विद्युत बहेगा तो उसको हम क्या बोलेंगे? विद्युत धारा। तो यहाँ पर जरा यहाँ पर गौर कर लेते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि विद्युत धारा किसी भी कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर दिया जाता है, यानी किसी भी चालक तार के अंदर दिया जाता है। तो चालक तार क्या होता है पहले यहाँ पर समझते हैं। मान लेते हैं यहाँ पर कोई कंडक्टर ऑफ वायर है, यहाँ पर मान लेते हैं कोई कंडक्टर ऑफ वायर है, ये क्या है? चालक तार है, चालक तार है, और इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं conductor of wire, conductor of wire, conductor of wire. अब जरा यहाँ पर समझते हैं कि कोई भी कंडक्टर ऑफ वायर होता है और इस कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसके अंदर क्या होते हैं? बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कुछ ऐसे। ये क्या होते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इस फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर क्या दिया जाता है? चार्ज को दिया जाता है। किसको दिया जाता है? चार्ज को दिया जाता है। और इसके साइड से हम क्या देंगे? क्यू चार्ज देंगे। तो दोस्तों बताइए यहाँ पर क्यू चार्ज देंगे तो क्या चार्ज यहाँ तक आने में कुछ समय लगेगा कि नहीं? अगर हमको पता नहीं रहता है तो यहाँ पर कितना समय मान लेते हैं? टी समय मान लेते हैं। कितना समय? टी समय मान सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल आसानी पूर्वक से मान सकते हैं। आप लोग को हर एक घरों में क्या होगा? इलेक्ट्रिक करंट होता है और सभी लोगों के घर में एक बोर्ड हुआ करता है। तो मान लेते हैं कोई बोर्ड है और बोर्ड में हम यहाँ पर बटन को जब ऑन करते हैं तो चार्ज का फ्लो होता है, यानी प्लस क्यू चार्ज का क्या होगा? फ्लो होगा।
जब भी प्लस क्यू चार्ज का फ्लो होगा तो फैन तक लाइट को जाने में उसके रिस्पेक्ट में कुछ समय लगता है, और उसी चार्ज तथा समय को रेशियो को हम लोग बोलते हैं विद्युत धारा। जब भी आवेश का प्रवाह होगा तभी विद्युत धारा उत्पन्न हो सकता है, लेकिन जब भी आवेश का प्रवाह नहीं होगा तो कभी भी विद्युत धारा उत्पन्न नहीं हो सकता है। अब जरा यहाँ पर समझते हैं, अगर सिंपल से तरीका में कहेगा कि विद्युत धारा किसको बोलते हैं तो सिंपल से तरीका हम बता सकते हैं। बताइए, यहाँ पर चार्ज देंगे तो चार्ज आपका दौड़ कर यहाँ पर आएगा, आ सकता है। तो यानी यहाँ पर क्या हो रहा है, आवेश का प्रवाह होगा तभी तो आएगा। तो आवेश के प्रवाह होगा, यहाँ तक चार्ज जब आएगा तो इसके रिस्पेक्ट में कुछ समय लगेगा। क्या लगेगा? कुछ ना कुछ समय लगेगा। तो यानी आवेश के प्रवाह के दर को हम क्या बोलते हैं? विद्युत धारा। आवेश के प्रवाह के दर को हम क्या बोलते हैं? विद्युत धारा। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि कोई भी कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर हम चार्ज देते हैं तो चार्ज को कुछ दूर, चार्ज को जब फैन तक लाइट को जाने में, कोई चार्ज को जब फैन तक चार्ज को जाने में कुछ समय लगता है, और उसी चार्ज तथा टाइम को रेशियो को हम लोग बोलते हैं विद्युत धारा। तो यहाँ पर चार्ज तथा समय को रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं? विद्युत धारा। क्या बोलते हैं? विद्युत धारा। तो सिंपल से तरीका में हम इस तरह बोल सकते हैं, आवेश के प्रवाह के दर को विद्युत धारा कहते हैं। तो यहाँ पर लिख सकते हैं आवेश के प्रवाह के दर को, आवेश के प्रवाह के दर को विद्युत धारा कहते हैं, धारा कहते हैं, कहते हैं। आवेश के प्रवाह के दर को क्या बोलते हैं? विद्युत धारा कहते हैं। क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर चार्ज का फ्लो होगा तो विद्युत धारा उत्पन्न होगा, जब चार्ज का फ्लो नहीं होगा तो कोई प्रकार के विद्युत धारा उत्पन्न नहीं हो सकता है। इतना बात आप लोग को पता होगा। तो देखिए यहाँ पर आवेश के जब भी प्रवाह होगा तब विद्युत धारा उत्पन्न हो सकता है, अगर आवेश का प्रवाह नहीं होगा तो कभी विद्युत धारा उत्पन्न नहीं हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर आवेश के प्रवाह के दर को हम क्या बोलते हैं? विद्युत धारा कहते हैं। लेकिन एक इम्पोर्टेंस वर्ड आता है, यानी सिंपल से तरीका में आवेश के प्रवाह के दर को क्या बोलते हैं? विद्युत धारा। इस तरह ही बोल सकते हैं, इस कंडक्टर्स ऑफ वायर के अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स होते हैं, और यह इलेक्ट्रॉन्स तथा प्रोटॉन्स किसी भी कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर चार्ज देते हैं तो वह क्या कहते हैं? घूमते रहते हैं, यानी रैंडमली चारों दिशाओं में घूमते रहते हैं।
तो देखिए यहाँ पर किसी भी कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर जैसे ही चार्ज देंगे तो यानी इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स इस कंडक्टर्स ऑफ वायर के अंदर प्रेजेंट रहते हैं और यह इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स रैंडमली चारों दिशाओं में घूमते रहते हैं और उसी को हम बोलते हैं विद्युत धारा। यानी इलेक्ट्रॉन्स तथा प्रोटॉन्स को प्रवाह के दर को हम विद्युत धारा भी बोलते हैं, बोल सकते हैं, या इस तरह भी बोल सकते हैं आवेश के प्रवाह के दर को विद्युत धारा भी बोल सकते हैं, इस तरह भी बोल सकते हैं आवेश तथा लागत समय के अनुपात को भी विद्युत धारा बोल सकते हैं, आवेश के प्रवाह के दर को भी विद्युत धारा हम बोल सकते हैं। यानी आपका कॉन्सेप्ट एक है लेकिन बहुत तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिख सकते हैं दूसरा, दूसरा का डिफिनेशन के रूप में इस तरह भी इसको हम लिख सकते हैं, इकाई समय में, इकाई समय में, समय में प्रवाहित होने वाली, प्रवाहित होने वाली, होने वाली विद्युत, इकाई समय में प्रवाहित होने वाली आवेश के मात्रा को, आवेश के मात्रा को विद्युत धारा कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। इकाई समय में प्रवाहित होने वाली आवेश के मात्रा को हम लोग विद्युत धारा बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पर विद्युत धारा होता है, यह यहाँ पर लिखा है करंट, इलेक्ट्रिक करंट, और इलेक्ट्रिक करंट को हम आई द्वारा निरूपित करते हैं। किससे? आई द्वारा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं बी इसे, इसे आई द्वारा निरूपित किया जाता है, निरूपित किया जाता है। यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक करंट होता है इसको किससे डिनोट करते हैं? आई द्वारा निरूपित करते हैं। और यहाँ पर इसको भी, यहाँ पर जो करंट होता है, जिस तरह मान लेते हैं कोई दरवाज़ा और मकान उकान मापने के लिए हम लोग मीटर या फीट का उपयोग, मीटर या सेंटीमीटर का उपयोग करते हैं, उसी तरह करंट मापने के लिए एक इक्विपमेंट बनाया गया है, उसका नाम होता है एम्पियर। क्या होता है? एम्पियर। यानी विद्युत धारा को हम किस में मापते हैं? एम्पियर में मापते हैं। किस में मापते हैं? एम्पियर में। तो इसका एस, इसका मात्रक, इसका मात्रक एम्पियर होता है, एम्पियर होता है। इसका मात्रा क्या होता है? एम्पियर होता है। और एम्पियर को किससे डिनोट किया जाता है? ए से डिनोट किया जाता है। किससे डिनोट किया जाता है? ए से डिनोट किया जाता है। अब जरा यहाँ पर हम समझने वाले हैं। अब तो यहाँ तक तो समझ गए बहुत आसानी पूर्वक से विद्युत धारा क्या होता है, इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन के प्रवाह के दर को विद्युत धारा बोलते हैं। इस तरह ही बोल सकते हैं दोस्तों, आवेश तथा इकाई समय में प्रवाहित होने वाली आवेश की मात्रा को विद्युत धारा बोलते, बोल सकते हैं। आवेश के प्रवाह के दर को विद्युत धारा बोल सकते हैं। आवेश तथा लागत समय के अनुपात को विद्युत धारा बोल सकते हैं। यानी आपका कंसेप्ट एक है लेकिन बहुत तरीके से आप इसको सिंपल से तरीके में डिफाइन कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ तक तो आप लोगों को कोई प्रकार की डाउट नहीं होगा। अब आगे हम बढ़ते हैं। अब यहाँ पर करने वाले हैं विद्युत धारा की व्युत्पत्ति, यानी जो इलेक्ट्रिक करंट होता है इसका फार्मूला का डेरिवेशन हम लोग कैसे करते हैं, यह सिंपल से तरीके में हम लोग देखेंगे। अब देखने वाले हैं विद्युत धारा की व्युत्पत्ति। क्या देखने वाले हैं? विद्युत धारा के व्युत्पत्ति, व्युत्पत्ति यानी इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं derivation of electric current, derivation of electric current, derivations of electric current, यानी जो इलेक्ट्रिक करंट होता है इसको ड्राइव कैसे करते हैं, ये सारी फैक्टर्स हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मान लेते हैं यहाँ पर चार्ज कितना दे रहे हैं, क्यू चार्ज दे रहे हैं, और समय कितना लग रहा है, टी समय लग रहा है। तो यहाँ पर लिखेंगे टी समय में इस कंडक्टर ऑफ वायर के अंदर टी समय में उपस्थित आवेश, उपस्थित आवेश, यहाँ पर टी समय में कितना चार्ज प्रेजेंट है, क्यू चार्ज प्रेजेंट है। कितना चार्ज प्रेजेंट है, क्यू चार्ज प्रेजेंट है। तो वन टाइम में कितना चार्ज प्रेजेंट हो जाएगा, क्यू बटा टी। और ऑलरेडी हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट को किससे डिनोट किया जाता है, आई से। तो आई बराबर कितना फार्मूला बन जाएगा, क्यू बटा टी, इतना बन जाएगा कि नहीं। अगर आपसे पूछता है कि विद्युत धारा के एसआई मात्रक तथा बीमा को लिखे तो हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर इस तरह भी क्वेश्चन पूछ सकता है, विद्युत धारा के एसआई मात्रक तथा बीमा को लिखें, बीमा को लिखें। तो इसको हम किस तरह लिख सकते हैं, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी फार्मूला जानते हैं आई बराबर होता है क्यू बटा टी। तो यहाँ पर एस आई मात्रा क्या होता है, आवेश की एस आई मात्रा क्या होता है, कूलम साहेब, और टी का एस आई मात्रा क्या होता है, सेकेंड, और कूलम पर सेकेंड किसके बराबर होता है, एम्पियर के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, एम्पियर के बराबर होता है। अगर यहाँ पर एस आई मात्रक तो देख चुके, एस आई मात्रक तो देख चुके, अब देखते हैं बीमा। क्या देखते हैं, बीमा। आवेश के बीमा क्या होता है, ए टी, अब बटा में क्या है, टी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए टी प्लस यहाँ पर टी माइनस वन, और घटाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। यानी आपका डायमेंशन और यूनिट की बात की जाए तो इलेक्ट्रिक करंट का जो यूनिट और डायमेंशन होता है यह एम्पियर यानी ए ही होता है। लेकिन अंतर कहाँ होता है डायमेंशंस और यूनिट में, यानी डायमेंशन होता है उसको बड़े वाले कोष्टक के अंदर लिखा जाता है और एम्पियर होता है इसको ए द्वारा निरूपित किया जाता है। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए। अब इसको हम मिटा देते हैं। उसके बाद हम जब जस्ट आगे के तरफ हम लोग बढ़ेंगे, इसको नोट नहीं किया है तो सबसे पहले एक अच्छे कॉपी बनाकर इसको नोट कर लीजिए। अब आगे हम बढ़ते हैं।
यहाँ तक तो आप लोग समझ गए। अब देखिए अगला टॉपिक से आपका विद्युत धारा के दिशा, यानी कोई भी इलेक्ट्रिक करंट होता है उस करंट का एक्चुअल में एक अपना डायरेक्शंस होता है, किधर के तरफ करंट फ्लो करता है और किधर के तरफ करंट फ्लो नहीं करता है। इन सारे चीज़ों पर हम आज के लेक्चर्स में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर पढ़ेंगे अब डायरेक्शंस ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। और डायरेक्शंस ऑफ इलेक्ट्रिक करंट का मतलब होता है विद्युत धारा के दिशा। क्या होता है? विद्युत धारा के दिशा। तो सबसे पहले यहाँ पर हेडिंग डाल लेते हैं विद्युत धारा के दिशा, विद्युत धारा के दिशा। इसको इंग्लिश में बोलते हैं directions of electric current, electric current क्या बोलते हैं? Directions of electric current. अब जरा समझ लेते हैं कि डायरेक्शंस ऑफ इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है। डायरेक्शंस एक दुनिया का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। मान लेते हैं कोई भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के तैयारी करते हैं, अगर अच्छे डायरेक्शंस में आप तैयारी कीजिएगा तो अच्छे यानी जल्दी से जल्दी आप सक्सेस हो जाइएगा। अगर डायरेक्शंस आप लोगों का गलत चुना गया तो एक डायरेक्शंस की वजह से ही आप बहुत पिछड़ सकते हैं। तो कभी भी डायरेक्शंस आप लोग को अच्छा चुनना चाहिए, यानी अच्छे डायरेक्शंस में चलना चाहिए। मान लेते हैं बोर्ड एग्जाम की तैयारी करना है तो बोर्ड एग्जाम में एक निश्चिंत यानी एक अच्छे डायरेक्शंस के साथ आप लोग तैयारी कीजिए, ताकि आप लोग को बोर्ड एग्जाम में नब्बे पचास पंचानवे परसेंट मार्क हासिल हो सके। कि नब्बे पंचानवे परसेंट आप लोगों को मार्क हासिल हो सके। और मार्क लाने के लिए एक अच्छे डायरेक्शन को होना अति आवश्यक है, क्योंकि अच्छे डायरेक्शंस में आप जब भी पढ़ाई कीजिएगा तो अच्छे मार्क भी आने की संभावना बनती है। और जब रॉन्ग डायरेक्शंस आप लोग चूज कर लीजिएगा तो कभी भी आप लोग लाइफ से sick there since their student life is does not success, यानी कभी भी अपने लाइफ में सक्सेस नहीं हो सकते हैं। यानी एक डायरेक्शंस का मतलब होता है अच्छे दिशाओं में चलना। अब यहाँ पर हम किसका डायरेक्शंस पढ़ने वाले हैं? करंट का डायरेक्शंस पढ़ने वाले हैं। लेकिन आप लोगों को इतना बात पता होना चाहिए, करंट कहाँ पर हम देते हैं? किसी भी कंडक्टर्स ऑफ वायर के अंदर देते हैं, यानी किसी भी चालक तार के अंदर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर कंडक्टर ऑफ वायर क्या होता है, जैसे यहाँ पर मान लेते हैं ये चालक तार हो गया, ये चालक तार हो गया, यहाँ पर भी मान लेते हैं कोई चालक तार हो गया, और यहाँ पर भी मान लेते हैं कोई चालक तार हो गया। ये क्या है? कोई चालक तार है, चालक तार है। ये भी क्या है? चालक तार है। ये भी क्या है? चालक तार है।
अब जरा यहाँ पर समझते हैं, और कोई भी चालक तार के अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। क्या होते हैं? बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। कुछ ऐसे इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, कुछ ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। और यह इलेक्ट्रॉन्स ऐसे नहीं चलता है, यानी ऐसे यह इलेक्ट्रॉन्स घूमते नहीं हैं। इस इलेक्ट्रॉन्स के आप उस पर सतह पर जब भी हम चार्ज देते हैं तभी यह इलेक्ट्रॉन्स चलते हैं, इस तरह नहीं चलते हैं। जिस तरह आदमी के अंदर होता है, जब भी हम भोजन करते हैं तो तंदुरुस्त होकर चलते हैं, उसी तरह किसी भी कंडक्टर्स ऑफ वायर के अंदर चार्ज देते हैं तो वह आसानी पूर्वक से इसमें इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह होता है, यानी आवेश का प्रवाह होता है। और यहाँ पर <coughs> मान लेते हैं इस कंडक्टर ऑफ वायर पर प्लस का चार्ज दे देते हैं, तो प्लस चार्ज देंगे तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होगा, तो यह कौन सा आवेश होगा? गतिशील आवेश, गतिशील आवेश, गतिशील आवेश। अगर यहाँ पर इस कंडक्टर ऑफ वायर के ऑफ सतह पर माइनस क्यू चार्ज दे देते हैं तो यह माइनस चार्ज दीजिए चाहे प्लस चार्ज दीजिए, वह हमेशा गतिशील आवेश ही होता है। यहाँ पर कौन सा आवेश होगा? गतिशील आवेश। लेकिन सपोज that यहाँ पर चार्ज के वैल्यू जीरो है, यानी कोई प्रकार का चार्ज नहीं है, चार्ज नहीं है, तो ये कौन सा आवेश होगा? स्थिर आवेश होगा। कौन सा आवेश होगा? स्थिर आवेश होगा, स्थिर आवेश होगा। कौन सा आवेश होगा? स्थिर आवेश होगा। अब यहाँ पर एक डायरेक्शंस में दो पॉइंट को ख्याल रखना बहुत आवश्यक होता है, यानी यहाँ पर समझ पहले नोट कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर समझेंगे। ऋणात्मक यहाँ पर जो भी करंट का प्रवाह होता है निगेटिव चार्ज के प्रवाह के विपरीत दिशा में, यानी ऋणात्मक आवेश के प्रवाह के विपरीत दिशा में। यहाँ पर लिख लेते हैं ऋणात्मक, जब भी करंट फ्लो होता है ऋणात्मक आवेश के प्रवाह के, आवेश के प्रवाह के विपरीत दिशा में, दिशा में। और दूसरा का होता है धनात्मक आवेश के प्रवाह की दिशा में, धनात्मक आवेश के प्रवाह के दिशा में, दिशा में। अब जरा यहाँ पर समझ लेते हैं, यहाँ पर लिखे हैं ऋणात्मक आवेश के प्रवाह के दिशा में। इसका मतलब यह होता है कि अगर मान लेते हैं कोई ये, मान लेते हैं निगेटिव चार्ज है, ऋणात्मक आवेश है, तो मान लेते हैं इसमें करंट का डायरेक्शन इधर के तरफ होता है, यानी मान लेते हैं करंट का डायरेक्शन इधर के तरफ होगा तो धनात्मक आवेश के प्रवाह के दिशा में, यानी इसका करंट का डायरेक्शन किधर हो जाएगा, इसका अपोजिट हो जाता है, यानी करंट इधर के तरफ फ्लो करेगा।
यानी धनात्मक आवेश के प्रवाह के दिशा में। अगर धनात्मक आवेश यहाँ पर इधर के तरफ करंट फ्लो करेगा तो ऋणात्मक आवेश इसके अपोजिट यानी विपरीत दिशा में किधर के तरफ फ्लो करने वाला है, इधर के तरफ फ्लो करने वाला है। अगर यहाँ पर चार्ज है ही नहीं है तो करंट उत्पन्न नहीं होगा, तो यानी करंट का वैल्यू क्या हो जाएगा, शून्य के बराबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, शून्य के बराबर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर इस बात को हम ख्याल करेंगे कि जो यहाँ पर विद्युत विद्युत धारा होता है यह एक अदिश राशि होता है। ये कौन सा राशि होता है, यह एक, यह एक अदिश राशि होता है, अदिश राशि होता है। क्या होता है, विद्युत धारा। विद्युत धारा कौन सी राशि होता है, अदिश राशि होता है। अदिश राशि इसका इसलिए होता है क्योंकि त्रिभुज का योग का नियम का पालन नहीं करता है, और कोई भी क्वांटिटी जब त्रिभुज का योग का नियम का पालन न करे वह राशि हमेशा अदिश राशि होता है। कौन सा राशि होता है, अदिश राशि होता है। अब यहाँ तक तो समझ गए कि दुनिया में कोई भी क्वांटिटी हो जो ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशंस का फ्लो न करे वह हमेशा कौन सी राशि होता है, अदिश राशि होता है। और अदिश राशि में क्या होता है, सदिशों का योग में क्या होता है, जैसे यहाँ पर समझिए, मान लेते हैं यहाँ पर तीन एम्पियर का धारा प्रवाहित किए, इसमें भी यहाँ पर, यहाँ पर दो एम्पियर के धारा प्रवाहित किए, तो यहाँ पर कितना एम्पियर मिलेगा, पाँच एम्पियर के धारा मिलेगा। कितना एम्पियर का धारा मिलेगा, पाँच एम्पियर का धारा मिलेगा। लेकिन इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पर कुछ कोण बनेगा, कितना बनेगा, थीटा बनेगा। लेकिन यहाँ पर अदिश यानी त्रिभुज का योग का नियम में यहाँ पर यह एंगल पर डिपेंड नहीं करता है। करंट, इलेक्ट्रिक करंट होता है जो किसी एंगल के सिचुएशंस पर डिपेंड नहीं करता है। और यहाँ पर यह त्रिभुज के योग का नियम का जब भी पालन नहीं करे कोई भी क्वांटिटी, वो हमेशा अदिश राशि कहलाती है। कौन सा राशि पहला कहलाती है, अदिश राशि कहलाती है। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए। अब एक इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट बात आता है कि यहाँ पर दुनिया में कोई भी आवेश होता है वह, वह हमेशा स्थिर होगा तो कोई प्रकार के आवेश उत्पन्न नहीं कर सकता है, अगर गतिशील होगा तब विद्युत धारा उत्पन्न कर सकता है। यानी कहने का सेंस यह है कि स्थिर आवेश से विद्युत धारा का उत्पन्न नहीं किया जा सकता है, जबकि गतिशील आवेश से विद्युत धारा उत्पन्न किया जा सकता है। क्योंकि दुनिया में कोई भी चीज़ होता है जब चलता है तो वह धारा देगा। जैसे जनरेटर क्या होता है, चारों दिशाओं में नाचता है, उसका जो पहिया वह क्या होता है, धारा का निर्माण करता है। यानी कोई भी चीज़ चलेगा तो वह धारा का, यानी कोई भी चीज़ चलेगा यानी गतिशील होगा तो आवेश से यानी धारा का निर्माण करेगा, और स्थिर रहेगा तो वह कभी धारा का निर्माण नहीं कर सकता है। यानी कहने का सेंस यह है कि गतिशील आवेश ही विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं। गति, गतिशील, गतिशील आवेश ही विद्युत धारा, धारा उत्पन्न करते हैं, और यहाँ पर दूसरा का कॉन्सेप्ट है, स्थिर आवेश कभी विद्युत धारा उत्पन्न नहीं करते हैं। यहाँ पर लिख लेंगे स्थिर आवेश विद्युत धारा धारा उत्पन्न नहीं करते हैं। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए, क्योंकि दुनिया में कोई भी चीज़ होता है, यानी कोई भी कंडक्टर ऑफ वायर होता है और उस कंडक्टर ऑफ वायर के सतह पर चार्ज है तो वह हमेशा गतिशील रहेगा, और कोई भी कंडक्टर ऑफ वायर के सतह पर चार्ज नहीं है तो वह स्थिर रहेगा। तो स्थिर आवेश विद्युत धारा का निर्माण नहीं कर सकता है, जबकि गतिशील आवेश ही विद्युत धारा का निर्माण कर सकता है, यानी उत्पन्न कर सकता है। और मेरे प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, लेकिन नेक्स्ट लेक्चर्स में आप लोग कहीं नहीं जाइएगा। इलेक्ट्रिक करंट पर न्यूमेरिकल का भरमार लगा देंगे दोस्तों, यानी बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस देखेंगे जो कि आप लोग कभी नहीं देखे होंगे। और उस लेक्चर्स में उसके बाद जस्ट लेक्चर्स पढ़ेंगे, वह पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट्स। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं दोस्तों। Thank you so much.